हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो आज की इस वीडियो में ना मैं आपके लिए राइटिंग स्किल्स के ऊपर बहुत सारे पॉइंट्स लेकर आई हूँ, जिसकी हेल्प से आप बहुत ही अच्छी एक क्रिएटिव सी आंसर राइटिंग कर पाएंगे, ठीक है। कुछ पॉइंट्स इसमें ऐसे हैं जो कि बिल्कुल प्रैक्टिकल हैं, जो सिर्फ बोलने के लिए नहीं होते, जो एक्चुअली आप उसको अपना करके बहुत ही एक क्रिएटिव, एक पैसेज, एक अच्छी जिसे कहते हैं ना वैल्यूएबल और बहुत ही अच्छे लेवल पर आंसर राइटिंग कर सकते हो। पैराग्राफ चाहे किसी के लिए भी हो, कोई कंपटीशन एग्जाम के लिए आप आंसर राइटिंग कर रहे हो या फिर आप किसी भी पैराग्राफ लिखने के लिए, कोई भी पैराग्राफ लिखने के लिए कर रहे हैं, चाहे वो स्कूल लेवल पर हो, चाहे वो कॉलेज लेवल पर हो या फिर कोई बड़े एग्ज़ाम के लेवल पर हो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये जो टोटल वीडियो है ना वो राइटिंग स्किल्स के ऊपर है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर मैंने कुछ पॉइंट्स लिखे हैं जो कि मैं आपको इस वीडियो के बाद ना एक चीज़ मैं आपसे चाहती हूँ, अगर आपको इन पॉइंट से अगर आप सहमत हो ना तो ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है। और अगर आपको लगता है इनमें से कोई पॉइंट छूट गया है या आपको बहुत मतलब एक ऐसा पॉइंट जो आपको बहुत अच्छे से पता है जो यहाँ मैं मिस कर रही हूँ, तो उसको कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। चलिए फर्स्ट पॉइंट है, सबसे पहले आप किसी भी तरह की राइटिंग स्किल्स अगर लिख रहे हो, ठीक है, तो उसमें आपको दूर तक सोचना बहुत ज़रूरी है। जी हाँ, अगर आप सपोज़ आपके पास कोई भी टॉपिक है, उसको आपको दूर, कितनी दूर तक आप जा सकते हो, कितनी दूर तक उसको सोच सकते हो, ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है। क्योंकि कई बार क्या होता है ना, हम एग्ज़ाम करते हैं, एग्ज़ाम के करंट अफेयर्स करने हैं, सिलेबस करना है, सारे झंझट में ना आपको कहीं ना कहीं आप ये भूल जाते हो, आपकी जो एक दुनिया है ना ये सीमित हो जाती है करंट अफेयर्स बुक्स से, है ना। तो आप इतनी दूर तक नहीं सोच पाते उस टॉपिक को जितना आपको सोचना चाहिए। तो दूर तक सोचने का मतलब है आपको अपने अंदर, अपने जैसे आपके पास टॉपिक कोई आया आंसर राइटिंग के लिए, तो आपको अपने दिमाग में आंख बंद कर कर उसको सोचना है कि आप इसको कितनी दूर तक और सोच सकते हो, ठीक है, not in a limitations. Next point इसमें है, देखिए आपके, आप कुछ भी सोच कर लिखते हो, सबसे पहले हिंदी में आपके दिमाग में वो आती है, तो हिंदी में, हिंदी को इंग्लिश में कन्वर्ट करना ये एक बहुत बड़ी स्किल, बहुत बड़ी आर्ट है, बहुत अच्छी आर्ट है। अगर आप इस आर्ट को सीख जाते हो कि तुरंत ही हिंदी के वर्ड्स को इंग्लिश में आप कन्वर्ट कर लो, लाइंस को कन्वर्ट कर लो, तो बहुत अच्छी आंसर राइटिंग आप कर सकते हो। मतलब अपनी सोच को इंग्लिश में कन्वर्ट करके लिखना। अगर आप हिंदी की साइड से हैं तो उसमें कोई इशू नहीं है, आप जैसे सोचते हैं वैसे लिख सकते हैं, बट इंग्लिश के लिए मैं बोलूँगी, अगर आपको इंग्लिश में, क्योंकि आप सोचते हैं, आप कितनी कोशिश कर लो, सोचोगे आप उसको अपनी मदर टंग लैंग्वेज में ही, कन्वर्ट आप उसको बाद में इंग्लिश में कर सकते हो। बट कन्वर्ट करने के लिए मैं आपको एक यहाँ पर पॉइंट, एक टिप देना चाहूँगी। आपको हैबिचुअल होना है कि जो आप सोच रहे हो ना वो इंग्लिश में सोचो। जैसे आपको भूख लग रही है तो आप मन ही मन ऐसा सोचो यार I am feeling hungry. अगर आप फील करोगे ना हंग्री, आप इसको इंग्लिश में सोचो। अगर आप इंग्लिश में सोचोगे तो लिखने में आपका जो सेकंड्स का टाइम है ना वो बहुत बढ़ते बढ़ते ना काफ़ी मिनट्स बचा लेगा आपके, ठीक है। ये बहुत ही लॉन्ग प्रैक्टिस के बाद है, ये आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, किसी भी टॉपिक की जो स्टार्टिंग है वो आप ब्रिलियंट तरीके से करो। मतलब स्टार्टिंग की चार पाँच लाइन ना ऐसे होनी चाहिए कि मतलब आपका जो टीचर है ना पढ़ के ही हैरान हो जाए, यार कहाँ से लिखा है इस बच्चे ने, ठीक है। तो आपको स्टार्टिंग बहुत ही ज़्यादा अच्छी करनी है ताकि और एक्सपेक्टेशन आपकी, मतलब जो पैराग्राफ के आधे नंबर है ना वो तो आपको यूँ ही मिल जाए, ठीक है, पहले की चार पाँच लाइनें पढ़ते ही। तो आपको इस बात का बहुत ध्यान रखना है, स्टार्टिंग बहुत ही अच्छी लिखनी है आपको, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, आप जब उसकी बॉडी लिखोगे, बेस लिखोगे, ठीक है, स्टार्टिंग और एंडिंग के जो बीच का जो आपका पहरा होता है, जब आप उसको लिखते हो तो उसमें आप उसकी, अगर आप कोई भी सपोज़ कोई भी टॉपिक है, आप उसकी हिस्ट्री ले सकते हो, कुछ लाइनों में उसकी हिस्ट्री लिखिए, कुछ लाइनों में उसका प्रेजेंट लिखिए और कुछ लाइनों में उसका जो कितनी पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों साइड्स आपको लिखनी है। उसके लिए आपको सोचना पड़ेगा कि इस इस टॉपिक की पॉजिटिव साइड्स कौन सी है, नेगेटिव साइड्स कौन सी है, ठीक है। पॉजिटिव नेगेटिव ज़रूर लिखना है, इसके बहुत अच्छे मार्क्स मिलते हैं, ठीक है। प्रोज एंड कॉन्स ज़रूर लिखेंगे आप। नेक्स्ट is, आपको जब इसकी एंडिंग लिखनी है ना, तो एंडिंग आपको इस तरह से लिखनी है कि आप उसको एक अच्छा, एक बहुत ही ब्रिलियंट सा रास्ता दे रहे हो आगे के लिए। मतलब उसका वे फॉरवर्ड क्या होगा, वे फॉरवर्ड का मतलब है उसके आगे, मतलब इसका और बेहतर तरीका क्या हो सकता है किसी भी टॉपिक का, जो भी आपका टॉपिक है, मिसलेनियस आप लेके चलिए, कोई भी टॉपिक है, उसका वे फॉरवर्ड क्या होगा, इसमें और क्या इनोवेशंस हो सकती हैं या फिर इसमें और क्या बेहतर हम कर सकते हैं, वो सब लिख सकते हैं, ठीक है। तो एंडिंग इस तरह से आपकी होनी चाहिए। देखिए प्रैक्टिस के ऊपर जितनी भी आपकी राइटिंग स्किल्स है, टॉपिक है, पैराग्राफ है, इसमें आपको सबसे देखिए आंसर राइटिंग की, ये तो आंसर राइटिंग की बात है, बट अगर आपको आंसर राइटिंग स्टार्ट कैसे करनी है ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है, ठीक है। जब भी आपको आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करनी है तो आपको हमेशा एक सिंपल टॉपिक लेना है और उसकी प्रैक्टिस करनी है। सिंपल यानी कि स्कूल लेवल के टॉपिक लीजिए, सिक्स स्टैंडर्ड के लेवल लीजिए, सेवन स्टैंडर्ड के, नाइन स्टैंडर्ड के, इलेवन ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के लेवल, धीरे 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 जो आपका लेवल है टॉपिक का वो बढ़ाते जाइए, ठीक है। आपको बहुत सिंपल से स्टार्ट करना है, simple, medium, hard, simple to harder आपको इस चीज़ की प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। पहले सिंपल टॉपिक लीजिए, सिंपल वर्ड्स यूज़ कीजिए, अपने खुद के वर्ड्स यूज़ कीजिए। उसके बाद जब मीडियम पर आएंगे उसकी प्रैक्टिस बढ़ती जाएगी, आपका, आपकी जो स्पीड है वो भी बढ़ेगी, ठीक है। ऑब्वियसली जब आप किसी चीज़ की प्रैक्टिस रोज़ करोगे ना, वो चीज़ पक्का ही इन्हांस होगी। साथ ही साथ स्टार्टिंग आपको करनी है, एटलीस्ट टू टॉपिक्स आपको डेली लिखने हैं। डेली के दो टॉपिक्स लीजिए और उसको प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट is आपको एक ना डिक्शनरी आती है, ठीक है, एक डिक्शनरी आती है हिंदी टू इंग्लिश, एक डिक्शनरी आती है, ठीक है। पॉट छोटी वाली जो पॉकेट डिक्शनरी होती है ना वो इनफ है। आप हिंदी टू इंग्लिश डिक्शनरी का यूज़ करके नए नए वर्ड्स को लिख कर आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस कीजिए। नए नए वर्ड्स लीजिए हिंदी में, ठीक है, उसकी इंग्लिश कन्वर्ट कीजिए, वो आपको लर्न भी होगी और आगे आपको फ्यूचर में बहुत हेल्प करेगी, ठीक है। रोज़ के दो वर्ड्स तीन वर्ड्स आप उसमें से उठाओ, उसको लर्न करो, अपने आंसर राइटिंग में इंक्लूड करो, ठीक है, जिससे आपकी वोकेबलरी भी बढ़ेगी, आपके वर्ड्स नॉलेज भी बढ़ेगी, ठीक है। धीरे धीरे जब आप एक हैबिट कर लोगे ना, अच्छी आंसर राइटिंग कर सकते हो आप, बहुत रेगुलर, बहुत अच्छे लेवल की, ठीक है। नेक्स्ट is आपको ग्रामेटिकल मिस्टेक्स का ग्रामर अच्छे से रीड करनी है। जब भी आंसर राइटिंग लिखना स्टार्ट करो, सबसे पहले ग्रामर के कॉन्सेप्ट की एक लिस्ट बनाकर अपनी टेबल पर रखो। जब भी आप आंसर राइटिंग करो, अपनी ग्रामर की जो लिस्ट है, वोकेबलरी की जो लिस्ट है, ग्रामर आपकी ग्रामेटिकल मिस्टेक्स ना हो, इस बात का आपको पूरा ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट is speed आपको कंटिन्यूसली वॉच करनी है, ठीक है, आपको ऑब्जर्व करनी है, आपकी जो स्पीड है वो दिन पर दिन बढ़ती जानी चाहिए, ठीक है। सिंपल टॉपिक को एक बार लिखो, दो बार लिखो, ठीक है। अगर आपको एक टॉपिक देखो, रोज़ स्टार्टिंग में ना रोज़ अलग-अलग टॉपिक लिखने से अच्छा क्या है कि आप एक टॉपिक को ना तीन चार बार लिखो और उसमें इम्प्रूवमेंट करो, ठीक है, ये बहुत अच्छा मैंने वैल्यूएबल आपको पॉइंट बताया है। अगर आप ऐसा करते हो ना, आपको आपकी कमियों का पता चलता है। आपका सबसे जो फर्स्ट वाला था ना वो आप देखना, और जो लास्ट वाला था जो टॉपिक आपने लिखा है वो देखना, ठीक है। एक ही टॉपिक को अगर मल्टीपल टाइम्स लिखो और उसमें इम्प्रूवमेंट करो, इम्प्रूवमेंट कैसे, नए वर्ड्स ऐड करो, ठीक है, नई स्ट्रैटेजीज ऐड करो, नए पॉइंट्स ऐड करो, स्पीड को इम्प्रूव करो, हैंड राइटिंग को इम्प्रूव करो, ग्रामेटिकल मिस्टेक्स को इम्प्रूव करो, तो आप देखोगे बहुत ही अच्छा आपको डिफरेंस नज़र आएगा आपके फर्स्ट वाले पैराग्राफ में और उस सेम टॉपिक को पाँच छः बार लिखने के बाद सेम टॉपिक में और लास्ट वाले टॉपिक में आपको बहुत ज़्यादा डिफरेंस नज़र आएगा। आप खुद अपने मिस्टेक्स को सीख करके मोटिवेट हो सकते हो, ठीक है। बहुत ही मैंने सिंपल सा पॉइंट बताया, पर अगर आप इसको कर लो, अपना लो, समझो इस बात को, तो बहुत ही बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट समझ लो, करोड़ों की बात मैं आपको यहाँ पर बता रही हूँ, ठीक है। और उसके बाद आपका जो पैराग्राफ है, ठीक है, ऑफ कोर्स टाइम के साथ आपकी जो राइटिंग स्किल्स है वो भी अच्छी होगी, स्पीड भी बढ़ेगी, स्पीड के साथ आपका जो लिखने का तरीका है, हैंड राइटिंग है, वो भी इम्प्रूव होगी। बट आपको इसमें क्या करना है, आपकी जो आपको ये मेक श्योर करना है, देखिए कईयों की राइटिंग ऐसी होती है ना, वर्ड्स तो वो ठीक ठाक लिख लेते हैं, पर कुछ वर्ड्स वो कुछ अल्फ़ाबेट्स वो इस तरह से लिखते हैं कि उनको ना क्लियरली विजिबल नहीं हो पाता है कि ये के है या पी है, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर आपके पास कोई भी टॉपिक है, कोई भी वर्ड है, ठीक है, वो हम ना कई बार हमारी आदत होती है, हम इस तरह से लिखते हैं, क्लियरली विजिबल नहीं हो पाता, ठीक है। इस बात का पूरा ध्यान रखना है, कोई भी आप वर्ड लिखो, कोई भी लाइन लिखो किसी भी एग्ज़ाम में, तो वो क्लियरली विजिबल होना चाहिए। इन केस अगर आप ऐसा नहीं कर पाते हो, आपको के को दूसरी तरह लिखने की आदत है जो कि अच्छे से एक बार में समझ में नहीं आता है देखने पे, तो आप एक कर्सिव हैंड राइटिंग की बुक खरीद सकते हो जो कि हैंड राइटिंग प्रैक्टिसिंग के लिए ही आती है, उसकी प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। प्रैक्टिस करोगे धीरे धीरे उस चीज़ में परफेक्शन होती जाएगी, ठीक है। देखिए दे, अब एक और छोटा सा पॉइंट है जो कि हम इग्नोर कर देते हैं, है ना। तो एक जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, इम्पोर्टेंस ऑफ पेन, ठीक है, ये पॉइंट आपको पूरे, आप कितनी भी वीडियोस छाँट लो आपको नहीं मिलेगा।
इम्पोर्टेंस ऑफ पेन बहुत ज़रूरी है आंसर राइटिंग में, ठीक है। मेक श्योर आपको जो आपका पेन है ना, कई बार क्या होता है हम जो एक दो रुपये वाले पेन होते हैं उससे लिखने में और जो थोड़ा फाइव रुपीज़ या टेन रुपीज़ का जो पेन होता है उससे लिखने में बहुत ज़्यादा फ़र्क आता है, आपके फ़्लो में फ़र्क आता है, ठीक है। मैं ये नहीं कह रही कि जो कॉस्टली पेन है फाइव या टेन रुपीज़ का वो ही अच्छा है, ऐसा नहीं है। जो आपके टू रुपीज़ के पेन है ना, उनका फ़्लो बहुत, कईयों का फ़्लो बहुत अच्छा होता है, आप बहुत ही स्पीड से लिख पाते हो, ठीक है। तो पेन का आपको मेक श्योर ध्यान रखना है, चाहे वो टेन रुपीज़ का हो चाहे वो वन रुपीज़ का, पर जो पेन आपके हाथ में कंफर्टेबल होना चाहिए और दूसरी बात आपका जो पेन है अच्छे से फ़्लो में चलना चाहिए, यानी कि ऐसा नहीं है रुक रहा है, आप एक चीज़ को बार बार लिख रहे हो, उसको ओवर राइटिंग कर रहे हो ताकि वो ठीक से चल नहीं रहा, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, ठीक है। आपका पेन एकदम परफेक्ट होना चाहिए, बिल्कुल आपकी स्किल्स की तरह, ठीक है। तो ग्यारह से ग्यारह पॉइंट मैंने आपको बता दिए हैं। एक अच्छी सी स्माइल के साथ मैं आपके साथ विदा लेना चाहती हूँ। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना, ठीक है। और अपनी कोई ओपिनियन हो तो ज़रूर उसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करना, ठीक है। अगर कोई और पॉइंट रह गया हो मुझसे तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में करें, आप कमेंट करें ताकि औरों को हेल्प मिल सके उससे भी, ठीक है। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक स्माइल के साथ। Bye bye.